अगे बढ़ते हैं कल हम लोगों ने expiry पर option buying कैसे की जाए उस process को समझने की कोशिश की थी लेकिन उसमें हुआ क्या वो वीडियो जो था वो आपके लिए play नहीं हो रहा था, audio पर आप सिर्फ उसको सुन पा रहे थे उसके बिहाफ पर समझने की कोशिश करते हैं जैसे कल ही मैंने आपको बताया कि ये समय expiry specialist बनने का है, expiry को जो बहतर समझेगा, वो जो trades करेगा, उसके लिए जो चीज़े आगे आएंगी वो बहुत beneficial होगी क्योंकि expiry ही होती है option buying का time, ठीक है अच्छा, क्या खरीदना है, क्या नहीं ये कैसे decide होगा, ये decide होगा price action से ठीक है तीसरी बात कौन से strike price buy करने है call buy करना है, कौन सा call buy करना है ये कैसे decide होगा ये decide होगा time से ठीक है, time से decide होगा चलिए, आज के उपलक्ष में आज के price action को हम लोग सद्यान में रखते हुए आगे बलते हैं सबसे पहली बात हमको क्या जानी चाहिए कि कोई भी option buying का best time क्या है option buying का best time क्या है जब किसी option में उसकी value लगबग लगबग खत्म हो चुकी हो कि अगर कोई option आज के समय अगर आप 46,900 बाजार trade कर रहा है और अगर आप 47,200 को देखें ठीक है या फिर आप 47,300 को देखें तो आपको जो premium मिलेंगे वो क्या मिलेंगे यहाँ पर 47,200 का strike price हम लगा कर देख लेते हैं 29 तारी का call ये है इसका price क्या trade कर रहा है 364 trade कर रहा है 364 पर trade कर रहा है तो मैंने क्या कहा जब इन strike price की value 5-10 रुपए रह जाए या निफ्टी में देखें इंडेक्स जो है double है double का मतलब समझ रहे है अगर इंडेक्स निफ्टी trade कर रहा है 21,22,000 पर ठीक है 22,000 का इंडेक्स है और bank nifty trade कर रहा है 46,000 पर तो इसे 2 गुना है कितना है 2x है जब मैं bank nifty के लिए बोलता हूँ कि 5 और 10 रुपए के premium आपको 5-10 रुपए के बीच के premium खरीदने के लिए देखने है तो आपको एक बात समझ लेनी है कि nifty में वही premium जब इसकी valuation का ये half है तो आपको यही खरीदारी क्या करनी है 2-4 रुपए के premium या 5 रुपए के premium बात क्लियर हुआ 2-5 रुपए के premium इसके बीच के premium आपको खरीदने है यहाँ पर एक lot अब देखिए price में वो value विलग नहीं होगी यहाँ पर एक lot का size है 15 का मतलब हर 1.15 रुपए के बराबर है तो जब 5 रुपए की मैंने बात की या 10 रुपए की बात की तो ये total कितना price हुआ ये 5 रुपए के हिसाब से होता है 75 और 10 रुपए के हिसाब से होता है 1.500 रुपए एक lot का जो आपका amount आएगा cost आएगा खरीदने का 75 से 1.500 रुपए मार एक lot खरीद लेंगे यहाँ पर आपका lot size क्या है 50 का है अगर यहाँ पर आप 3 रुपए की value खरीदेंगे तो 1.500 हो गया 2 रुपए की value खरीदेंगे तो 100 रुपए हो गया 5 रुपए की value खरीदेंगे तो 1.500 रुपए हो गया तो बात के लिए लगबग लगबग वही amount यहाँ पर buying में आ रहा है वही amount यहाँ पर आ रहा है एक lot का size कैसे निर्धारित होगा यह समझ गये न ठीक है अब दूसरी बार पहली चीज तो हमने देख ली अब दूसरी चीज हमको क्या identify करनी है दूसरी चीज हमको क्या identify करनी है type मैं क्या बोलता हूँ जब premiums premiums का मतलब हुआ जहां पर bank nifty या nifty आज nifty का example लें आपको चलेगा बहतर आप लोग समझ पाएंगे ठीक है जब nifty अपने spot price जैसे अभी spot price क्या है 42,200 तो मुझे क्या करना है कि 42,200 के उपर और नीचे के strike price देखने है expiry session में आज nifty का expiry था तो nifty का देख रहे है कल bank nifty का था तो कल bank nifty का देख रहे थे अब कल किसका है sensex का है तो sensex का आप देखेंगे हाला कि sensex में आप लोग बोलते है liquidity नहीं रहता है मैं भी इस बात को मानता हूँ एक बात सुनिए liquidity नहीं रहता है other session Monday को आपको liquidity नहीं मिलेगा Tuesday को नहीं मिलेगा expiry session को डेड़ दो बजे के बाद वो buyers का time होता है sir वहाँ पर liquidity होता ही होता है ठीक है liquidity की कोई आपको कमी नहीं है हाँ उतना price में liquidity नहीं होगा जितने buyer, seller, bank, nifty में है उतने nifty में नहीं है जितने nifty में है उतने sensex में नहीं जायर सी बात है उतना liquidity नहीं होगा लेकिन खरीदार बिक्वाल वहाँ पर smart रहते हैं अच्छे खासे रहते हैं कि आप उनको trade कर सकते है ठीक है अब मैंने क्या बोला कि आपको क्या करना है near about पूरा आपके लिए एक setup की तरह बता रहा हूँ आप मैं कोई यहाँ पर theta का use नहीं करूँगा कल आपने price को सुन लिया होगा जिसने नहीं सुना है टेकनिकल को जिसको सुनना है वो कल का वो audio की तरह है 5-10 मिनट चलेगा उसके बाद वो audio की तरह है उस पूरे session को सुनेंगे देखे podcast की तरह आपको लगेगा बहुत सारे doubt सिर्फ सुनने मातर से clear हो जाएंगे बहुत ज़रूरी नहीं है कि आपको screen present हो तो ही आप इन चीजों से connect कर पाए ठीक है अगर आप उससे जुड़ना चाहते है इस session के complete होने इसको पूरा देखने के बाद नीचे description में आपको link मिल जाएगा telegram channel का वहाँ पर उस video का मैं link अभी post करा दूँगा तो वहाँ पर जाकर आप उसको देख लीजेगा ठीक है अब मैंने क्या कहा एक डेड़ बजे के आसपास आपको आना है और जैसे अगर डेड़ बजे nifty trade कर रहा है आपको 22-2200 तो आपको 100-200 points 100-500 points उपर आपको 24 रुपय का एक call देखना है और 100-500 points नीचे 24 रुपय का एक put देखना है ठीक है call और put देख लिए call और put देखने के बाद आपको क्या करना है अब हमको चुनना है call में पैसा लगाएंगे या put में क्यों अब देखिए क्या समझ किया रहे है यहाँ पर हमको multi bagger price करने है 2-4 रुपय के premium 40-50 में बेचने का सोचना है 10 गुना 15 गुना करने का सोचना है इसलिए तो expiry पर कर रहे है अब देखिए आप लोग क्या करते हैं Monday को Tuesday को जब यही trades करते हैं SL आपके पास नहीं 364 का यह price अभी आप buy कीजिए और आपके against में momentum होगा आप 50 रुपय का SL नहीं लगा पाएंगे तो 100 point ले जाएगा यहाँ आपको खरीदना ही 5 point है जब 5 point की buying है आपकी तो अगर यह 0 होगा तो limit SL आपके पास पहले से लगाने की ज़रूरती नहीं डेर सो रुपय का एक lot है 10 lot buy कर लेंगे तो 15 सो रुपय 0 होगा यह मेरा limit SL है वो तो हर trade में आपका जा रहा है जब आप SL लहीं ले पा रहे है या ले रहे हैं तो भी तो limit stop loss पहले से बाजार नहीं criteria तैय कर दिया दूसरी बाग दूसरा focus क्या है momentum जब आएगा तो 364 का price कितना चल कर जा सकता है 364 का price कितना ही चल कर जा सकता है ठीक है जैसे अगर मैं आपको बोलूँ तो ध्यान से सुनी अब मैं आपको एक तुलना करके बता रहा हूँ ठीक है अगर आप तुलना करेंगे और हाई लगा है 398 तो momentum बैंक निफ्टी में कितना आया जितना आज की expiry के लिए आया है उतना ही इस expiry के लिए ठीक है बैंक निफ्टी तो उतना ही चल कर गया है जितना आज की expiry के call put के लिए चल कर गया है उतना ही अगली expiry के call put के लिए चल कर गया है हो जाता बात क्लियर हुआ अब यहीं पर मैं आपको बताऊं 46 900 का इस्ट्राइक प्राइस एक्जामपल समझ यह बस 46 900 का कॉल एक एक्जामपल समझ लेंगे फिर हम आगे बढ़ दें 46 900 का कॉल अरे सर कौन सी एक्सपारी दे रहा है आप दुबारा से लगाता हूँ ठीक है मुझे 21 तारीक का एक्जामपल लेंगा कल एक्जामपल लिया था अच्छा इसी को अगर निफ्टी में अगर आप समझें अगर बैंक निफ्टी सही मैं तुल्ला करूं कि बैंक निफ्टी में यही प्रीमियम अगर आप देखते 46 900 का अग अगर आज expiry होती तो 5-10 रुपए की आपकी बाइंग होई होती और वो प्रीमियम हो गया होता है इतने ही मुमेंटम है जितना बैंक निफ्टी में आज मुमेंटम हुआ 100 रुपए 120 रुपए तो यहां पर आपका 10-12 गुना हो गया 10-12 एक्स और यहां पर कितना हुआ यह पर आपका पैसा डबल भी नहीं हो रहा है यह होता है जब किसी strike price की value उसके lowest price पर होती है यह क्या होता है इसको technical में कहते है gamma effect जब किसी strike price के में theta का पूरा डिके मिल चुका हो तब अब valuation peak पकडेंगे फिर उसके बाद दुबारा से low पकडेंगे उसमें value बनेगी फिर erosion price में option buying करते हैं buyers उनका benefit होता है multi bagger premiums को credit कराना 2-4 रुपए की चीज 40-50 रुपए पर बेच करा जाईए अब मैं समझाता हूँ आपको practical ठीक है मैंने क्या कहा 2-2-4-4 रुपए के call आपको देख लेने तो जैसे यहां पर मैंने क्या कहा डेड़ बजे के आसपास आपको आज किसकी expiry है nifty के तो nifty में यह काम करेंगे ठीक है nifty में क्या किया हम लोग यहां पर बैठे रहे और देड़ बजे के आसपास यह देड बजे का मेरा candle बन गया ठीक है अब इस डेड़ बजे की candle को जो मैंने देखा तो मैंने क्या का trend identification की price क्या कर रहा है तो मैंने आपको एक setup बताया हुआ है projection में सब से deep projection का वो behavior है क्या positive consolidation और negative consolidation अगर positive negative consolidation पर दुबारा station चाहिए तो नीचे comment section में बताईएगा और old station अगर दे consolidation होता है जब एक गिरता हुआ price last candle जिससे low लगे उसके high low mark करने पर next 3-4 candle इस last candle जिससे last low लगे है day low उसके ऊपर trade करने की close करने की कुछिश करे तो यहाँ पर last low लगे हैं इस candle से अगर आप इस candle के high mark कर लें तो आपको पता लगेगा कि इस candle में अगली 3-4 candle क्या हुई है इ यह positive consolidation बताता है कि कोई भी trend यहां से reverse हो सकता है यह अच्छे buyer का sign है अप price यहां से चल कर जा सकता है यह आपको बता रहा है positive consolidation ठीक है इसको विस्तात पुरवक सीखना है तो comment section में बताईएगा अब यहाँ पर आप खरीदारी देखेंगे तो बताईए मैंने 2-4 उपय का call अपने watch list में रखा था और 2-4 उपय का put भी तो मैं किसकी तरफ बढ़ूंगा 2-4 उपय के call की तरफ यह मेरा आज का trade प्लान है कि मुझे इस 2-4 उपय की call की खरीदने की कोशिश करने है अब मैं क्या बोला कि यहां पर अब आप छोड़े time frame पर जाएंगे 5 मिनट पर गए और यहां पर क्या देखना है अब हमको चाहिए momentum तो momentum को जब हम देख रहे होते हैं तो उसके लिए क्या महतपूर है सर उसके लिए महतपूर है 8 exponential moving average अच्छा अब हमको call buy करना है मतलब long का price देख रहे है ना long तो जो भी call buy करेंगे वो 2-4-5 रुपय से ऊपर चल कर जाएग तो मैं क्या एड करूंगा बताइए मैं एड करूंगा 22,100 उसका premium होगा ना 2-4 रुपय उस समय चलिए यहां पर आज हम लोग 2,100 का example लेते हैं बिल्कुल clear समझे अंत तक बने रही है और आप देखिए कि आपको momentum मिलता है यह 22,100 का मैंने क्या किया 22,100 का एक अपने पास price रखा ठीक है 22,100 का price रखा और price रखने पर फिर मैं चला गया दो minute के time frame पर और दो minute के time frame पर जाने के बाद हमको क्या करना होगा यहां पर एक moving average plot करना होगा moving average plot किया, कौन सा, यहां पर setting में क्या change करना है, 8 car length, close exponential low, और SMA को EMA में convert कर दिया, ठीक है, अब यह मेरा पूरा setup बन गया, अब मैंने क्या कहा, यह धन का demet account है, जिसका link आपको description में मिल जाएगा, इसमें trading view में, जो भी आपको सुविधा है, paid charts में मिलती है, वो यहां पर आ क्या रखूंगा, nifty, इसमें क्या रखूंगा, nifty, और इसमें क्या रखूंगा, option का chart, यहां पर मैंने क्या रखा, nifty है, यह और यह है, 22,100 का option का chart, ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, nifty से momentum देखूंगा, क्या करूंगा, nifty से momentum देखूंगा, कि अब मुझे कोई खरीदा खरीदारी करने का मौका अगर यहाँ पर मिलेगा तो मैं उसको 2 करने की कोशिक करूँ आप यहाँ नीचे आने के बाद अब यह क्या समय है बताई समय है एक बजकर 21 मिनट के आसपास का यहां पर 21 कब हो रहा है सर यहां पर 21 हो रहा है इस टाइम दूरेशन ठीक है अब यहां पर यह प्राइस यहां से निकला है इस रेंज के हाई निकले यह प्राइस नीचे से आकर ऊपर देखे एक बार नीचे आया दुबारा नीचे आकर अब यहीं पर हमको long करना था यहां पर long करने का जब यह प्राइस मिला तो क्या भाव चला है खरीदे ने जब बकains है 127 रुपए यहां पर long किया चार रुपए पर और प्राइस क्या हो गया आज expiry day है तो हमको trailing बहुत fast करना होता है इसके लिए skill लगेगा थोड़ा समय लगेगा इस पर strength बनाने पर इसलिए मैंने कहा expiry specialist बनना है तो उसमें थोड़ा समय देना होगा हर बार expiry को trade करते करते उस पर practice कीजिए फिर आगे आपको उसको results मिलेंगे जो की बहुत आपके लिए देखेंगे कि कैसे आपके लिए काम दर रहे है अब देखिए एक entry मिला दुबारा फिर प्राइज नीचे आकर इस तरीके से फिर उपर गया यहां पर आप देखें तो यहां भी आपको यही देखने को मिलेगा प्राइज नीचे आया नीचे आने के बाद फिर उपर 12 का premium में क्यों 0 कराएंगे stop loss के साथ चलेंगे अब यह 10 12 का premium देखिए कहां जाकर बंद हो रहा है 10 12 का premium 117 क्लोजिंग क्या है 117 बात क्लिर हुआ 10x फिर से हो गया 10 गुना फिर से हो गया यही कल मैंने bank nifty कल bank nifty की expiry था तो कल bank nifty को हमने इसी concept को सीखा था ठीक है कल bank nifty की expiry में आपने देखा 4 गुना 8 गुना premium हुए आज आपने nifty की expiry में देखा 5 गुना 8 गुना 10 गुना premium हुए तो यह जो impact है कि option buying करने का best time डेड़ बजे के आसपास बनता है कल भी डेड़ बजे के आसपास आज भी डेड़ बजे के आसपास कल sensex है उसके लिए आप लोग थोड़ा सा observe कीज़ेगा चीज़ों को देखेगा फिर अपने तरीके से analyze करके वहाँ पर execution कीज़ेगा एक expiry नहीं हर expiry यह करना है हर expiry ठीक है और धीरे धीरे आप देखेंगे option buying में यह जो expertise जो ले आएगा trader उसके लिए आने वाला future बहुत bright है क्यों यहाँ पर आपको जो results मिल रहे हैं आपकी buying के वो बहुत बड़े हैं जो आप किसी earn session में करते हैं Monday को nifty कर रहे हैं या Tuesday को आप bank nifty या nifty कर रहे हैं तो उसके परेड़ा मलग है वहाँ पर आप उतना ही कमाएंगे जितना कमाएंगे यहाँ पर कमाने के लिए बहुत बड़ा रिज़े होने खुला आसमान है सामने सर पूरा target देखिए 10-12 का premium 178 close करता है ठीक है मैं trail करते हुए यहाँ भी book कर लूँगा ना तो भी 60-70-80 पर निकल जाओंगा पूरा momentum कोई नहीं लेता है उपर का 20-25% छूट जाता है नीचे भी छोड़ना ही पड़ता है जब entry ले रहे होते हैं तो comment section में मुझे बताईए और जितना मैंने समझाया है जितना मैंने समझाया है इसको live market में जाके यह भी आपको थोड़ा भी doubt रहे गा हो तो अपने charts पर इन price को लगा कर देखिए strike price को लगाईए ठीक है और एक तरफ nifty के chart को लगाईए और दोनों को एक layout में देखने की कुछिच कीज़े फिर आपको देखिए उसके क्या परेड़ा मिलते हैं और अगर आपके पास trading view का paid subscription नहीं है तो नीचे description में मैंने बताया धन के demand का link है वहां से open कर लीजिए वहां आत्री धन्यवाद आज के लिए परियापते